दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं हमारे बिजली बिल में लगने वाले पेनल्टीज, फाइन या फिर surcharge के बारे में कि हमारे बिल में कितने तरह के surcharge या फाइन लगते हैं, वो क्यों लगते हैं और उनसे हम कैसे बच सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे बिल में जनरली तीन तरह के surcharge जोड़ के आते हैं। पहला है Delay payment surcharge यानी कि D P S, दूसरा है Excess Demand Charge, तीसरा है Power factor surcharge या फिर capacitor charge जिसे हम लोग बोलते हैं। तो अब हम लोग तीनों को एक एक करके देख लेते हैं कि वो क्यों लगते हैं और उनसे कैसे आप बच सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला है Delay payment surcharge या फिर इसे हम लोग लेट पेमेंट surcharge भी बोलते हैं या फिर बहुत जगह इसे लोग इंटरेस्ट भी बोलते हैं। दोस्तों, इसमें क्या है कि जब भी कोई आपका बिल बनता है तो उसका एक ड्यू डेट होता है, उसका एक डेट फिक्स होता है कि इस डेट तक आपको पेमेंट करना है। उस डेट के पहले का पेमेंट करते हैं तो आपको कुछ छूट मिलती है, आपके बिल में कुछ कम राशि जमा करना पड़ता है। लेकिन जैसे आप डेट पार कर जाते हैं तो आपको पूरा जो भी बिल अमाउंट है वो पेमेंट करना पड़ता है, और अगर उससे आप लेट करते हैं तो आपको बिल में लेट पेमेंट surcharge या फिर Delay payment surcharge charge किया जाता है। ये जनरली आपके बिल का जो भी आपका बिल का अमाउंट है उसका one point two five percent या फिर वन पॉइंट फाइव परसेंट ऐसे कुछ डेढ़ परसेंट एक परसेंट के आसपास जो भी आपका बिल अमाउंट है उसका surcharge आपके बिल में जोड़ा जाता है। तो आप ये कह सकते हैं अगर आप बिल पेमेंट नहीं करते हैं तो आपको हर महीने उस बिल पे इंटरेस्ट पे करना पड़ता है जो कि जनरली डेढ़ परसेंट एक परसेंट के आसपास रहता है। इससे बचने का एक ही उपाय है कि आप हर महीने अपना बिल का पेमेंट टाइम पे कर दें, फिर आपको बिल में कोई भी Delay payment surcharge या फिर D P S जोड़ के नहीं आएगा। दूसरा है Excess Demand Charge. दोस्तों, जो भी हमारे घर कनेक्शन होता है या फिर जो हम कनेक्शन लेते हैं उसका एक सर्टेन लोड डिफाइंड होता है कि इतने किलोवाट का, दो किलोवाट का, चार किलोवाट का हम कनेक्शन ले रहे हैं। अगर उससे अधिक किलोवाट का या फिर उससे अधिक लोड का हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे बिल में Excess Demand Charge या फिर एक्सेस डिमांड का फाइन या फिर penalty बिल में जोड़ के आएगा। ये Excess Demand Charge कैसे कैलकुलेट होता है, ये हर स्टेट में अलग अलग रूल है, इसके लिए अलग अलग तरह से कैलकुलेट किया जाता है, अलग अलग तरह से इसका penalty लिया जाता है। जनरली जो भी हमारा एक्सेस लोड होता है, जैसे दो किलोवाट कनेक्शन है, अगर हम चार किलोवाट इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो भी एक्स्ट्रा दो किलोवाट हुआ उसके लिए दोगुने रेट से फिक्स चार्ज आपको चार्ज किया जाता है। दोस्तों, Excess Demand Charge से बचने के लिए एक ही उपाय है कि आप अपने कनेक्शन का लोड आपका जो भी एक्चुअल कंजम्पशन है उसके अकॉर्डिंग करा लें। अगर आपका दो किलोवाट है, तीन किलोवाट उठ रहा है, तो ऐसे में आप अपने कनेक्शन का लोड बढ़ाकर तीन किलोवाट कर लिया या फिर उससे अधिक कर ले, ताकि आपके बिल में Excess Demand Charge या फिर जो भी उसका penalty है वो जोड़ के ना आए। दोस्तों, Excess Demand Charge और फिक्स चार्ज के ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, तीसरा है Power factor surcharge, जिसे हम लोग capacitor charge भी बोलते हैं। दोस्तों, ये capacitor charge तब आपको बिल में चार्ज किया जाता है जब आपका लोड का या फिर जो भी आपका दुकान या इंडस्ट्रीज है उसका power factor zero point nine से कम हो जाता है। बहुत सारे स्टेट में ये limit zero point eight five या फिर जीरो पॉइंट एट भी है। तो जनरली आप मान के चले कि जीरो पॉइंट नाइन से अगर आपका पावर फैक्टर कम होता है तो आपके बिल में Power factor surcharge जोड़ के आएगा। दोस्तों, ये power factor surcharge generally industrial और कमर्शियल कनेक्शन में चार्ज किया जाता है। जनरली डोमेस्टिक कनेक्शन में ये Power factor surcharge charge नहीं किया जाता है।
दोस्तों आजकल बहुत सारे कैटेगरीज में, खासकर इंडस्ट्रियल कनेक्शन में, उनका रीडिंग के डब्ल्यू एच के बदले में के वी एच में लिया जाता है। मतलब जो भी उनका बिल किया जाता है वो यूनिट वहाँ पे के डब्ल्यू एच में ना लेकर के के वी एच में कंसिडर किया जाता है। तो ऐसे में आपको पावर फैक्टर सरचार्ज अलग से नहीं चार्ज किया जाता है, क्योंकि जो भी के वी एच रीडिंग होता है उसमें पावर फैक्टर का सरचार्ज ऑलरेडी जुड़ा हुआ रहता है। अगर आप के डब्ल्यू एच और के वी एच के बीच का रिलेशन देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इसका मतलब है कि अगर आपका पावर फैक्टर घटता है तो आपको सेम यूनिट पे, मतलब सेम के डब्ल्यू एच पे ही आपका के वी एच बढ़ा हुआ मिलेगा। जैसे मान लीजिए आपका यूनिट कंजम्पशन सौ यूनिट है, मतलब के डब्ल्यू एच आपका सौ यूनिट है, लेकिन आपका power factor zero point nine है तो आपको के वी एच एक सौ ग्यारह यूनिट हो जाएगा। मतलब आपको एक सौ यूनिट कंज्यूम करने पे आपको एक सौ ग्यारह यूनिट के वी एच चार्ज किया जाएगा, मतलब एक सौ ग्यारह यूनिट का पैसा लिया जाएगा। अगर आपका power factor zero point nine से घटकर जीरो पॉइंट एट हो जाता है तो वही सौ यूनिट के बदले में आपको के वी एच का वैल्यू एक सौ पच्चीस हो जाएगा। इसका मतलब अब आपको एक सौ पच्चीस यूनिट का पैसा पे करना होगा। इसका मतलब है कि अगर आपका बिल के वी एच में किया जा रहा है तो उसमें ऑलरेडी पावर फैक्टर कंसीडर किया हुआ है, लेकिन अगर के डब्ल्यू एच में हो रहा है तो आपको पावर फैक्टर सरचार्ज अलग से बिल में जोड़ा जाता है। तो वैसे कंज्यूमर जिनको के वी एच में बिलिंग किया जा रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपको पावर फैक्टर का सरचार्ज ऑलरेडी आपके बिल में जोड़ा जा रहा है। तो दोस्तों ऐसे कंज्यूमर जिनको पावर फैक्टर सरचार्ज या तो बिल में जोड़ के आ रहा है या फिर उनको के वी एच में बिल किया जा रहा है, तो ऐसे लोगों को अगर पावर फैक्टर इंप्रूव करना है तो उनको कैपेसिटर बैंक लगाना पड़ता है। जो भी आपका इंडस्ट्री है या फिर कुछ भी है, कोई भी कमर्शियल प्लेस है जहाँ पे अगर आपका पावर फैक्टर कम हो रहा है, जीरो पॉइंट नाइन से नीचे जा रहा है, तो आपको कैपेसिटर बैंक लगाने की जरूरत पड़ता है। कैपेसिटर बैंक या फिर कैपेसिटर ऐड कर देने से आपके लोड का जो भी पावर फैक्टर है वो इंप्रूव होने लगता है। जितना आप कैपेसिटी का ऐड करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपका पावर फैक्टर इंप्रूव हो जाएगा, वो ठीक हो जाएगा। जब आपका जीरो पॉइंट नाइन से ऊपर चला जाएगा तो आपको पावर फैक्टर सरचार्ज या फिर जो भी कम capacitor charge है वो आपको बिल में चार्ज करके नहीं आएगा। दोस्तों अगर आप पावर फैक्टर के बारे में नहीं जानते हैं कि पावर फैक्टर क्या होता है और ये आपके लोड को कैसे इम्पेक्ट करता है, तो इसके बारे में मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तीन सरचार्ज है जो हमारे बिल में अक्सर जोड़ के आते हैं। पहला Delay payment surcharge, दूसरा पावर फैक्टर सरचार्ज और तीसरा Excess Demand charge. दोस्तों उम्मीद है आप इन तीनों सरचार्ज के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे, आप इससे कैसे बच सकते हैं ये भी समझ गए होंगे। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह की नई नई वीडियो लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।